Hello friends, welcome back to my other video. So इसमें हमें एक question गिवन है, if one by two plus one by x is equal to three then x is equal to what. Mean हमें ये जो question है इसको सॉल्व करके x का वैल्यू निकालना है। तो सबसे पहले हमने ये question टाइप लिख लिया है। अब ये देखिए, जो one by two plus one by x है वो हमारा जो है वो है एल एच एस में, और ये जो थ्री है वो हमारा आर एच एस में है। तो हम ये वन बाई जो टू है इसको हम जब आर एच एस में सेंड करेंगे तो ये इधर प्लस में है तो उधर माइनस में चला जाएगा। तो देखिए ये जो वन बाई एक्स है इसको हम इधर ही लिखेंगे, one by x is equal to three minus one by two. ये हम आप अपॉन में वन लिख सकते हैं इसका डी डिनोमिनेटर बनाने के लिए। अब देखिए वन और टू का हमें एलसीएम निकालना है। तो आपको पता है one is a prime number और two is a prime number. So हमें एलसीएम कहीं दूसरी जगह जाके निकालने की ज़रूरत तो है नहीं, हम डायरेक्ट यहीं पे इसको सॉल्व कर लेंगे। तो ये one by x is equal to ये इसका जो है एलसीएम आ जाएगा टू, और ये जो वन है टू से मल्टीप्लाई करेगा तो इसका सॉरी डिवाइड करेगा तो इसका क्वोशेंट आएगा टू, और ये जब न्यूमरेटर से मल्टीप्लाई करेगा तो मल्टीप्लाई थ्री माइनस जब वन से मल्टीप्लाई करेगा वन तो इसका वैल्यू वन आएगा। तो ये देखिए one by x is equal to ये जब मल्टीप्लाई करेगा तो सिक्स और ये मल्टीप्लाई करेगा तो माइनस वन डिवाइड टू। अब यहाँ तक आपको समझ में आया, हम यहीं पे इसको सॉल्व कर लेते हैं। अब ये देखिए इसको हम सब्सट्रैक्ट करेंगे तो one by x is equal to six में से जब वन हम सब्सट्रैक्ट करेंगे तो हमारा आएगा फाइव बाई ये टू, तो हम टू लिखेंगे। अब यहाँ पे हम इसको और सॉल्व नहीं कर सकते तो इसलिए हम इसको डायरेक्ट यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेंगे। तो x मल्टीप्लाई फाइव तो फाइव मल्टीप्लाई एक्स हो जाएगा और इज इक्वल टू इधर टू। अब ये इधर मीन ये इधर एल एच एस में जो फाइव है वो मल्टीप्लाई में है और हमें x का वैल्यू निकालना है, तो मीन ये तो हमारा जो है x वो हमारा आर एच एस में ही रहेगा, सॉरी हाँ एल एच एस में रहेगा, और ये जो फाइव है जब एल एच एस में जाएगा तो वो डिवाइड में चला जाएगा, मीन ये जब मल्टीप्लाई में है तो डिवाइड में ही जाएगा। तो x का वैल्यू आ गया, ये हमारा टू पहले से है और ये हम अभी बताए हैं आपको, ये जब मल्टीप्लाई में है फाइव तो ये डिवाइड में चला जाएगा, मीन ये जो x है, x का वैल्यू मैं पूछा था उसका वैल्यू आ गया टू बाई फाइव। तो ये हमारा सॉल्यूशन हो गया।
तो हम लिख सकते हैं वन बाई इस one by two plus one by x is equal to through three, then x is equal to two by five. अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे, ये सॉल्यूशन सही लगे तो हमारी वीडियो को लाइक करिए और आपके पास अगर कोई भी क्वेश्चंस हो Mathematics से रिलेटेड तो आप हमारे कमेंट में टाइप करिए और हमें सेंड करिए। हम नेक्स्ट वीडियो में आपको वो आपको वो जो question आप सेंड किए रहेंगे उसका हम सॉल्यूशन निकालेंगे और आपको वीडियो के थ्रू समझाएंगे। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए और कमेंट में अपना रिव्यू देना बिल्कुल मत भूलिए। Thanks for watching guys, subscribe for more videos.